चलिए सेकंड नंबर क्वेश्चन जो है वो अपन देख रहे हैं Departmental Accounting का, जिसमें मैंने आपको बताया था सिंपल अपने को क्या करना होता है, ट्रेडिंग और पी एंड एल बनाना है। बस तीन अलग अलग डिपार्टमेंट है एक्स वाई जेड, तो तीन कॉलम बन जाएंगे आपके, ठीक है। बाकी फर्स्ट जो अपन ने क्वेश्चन किया था बिल्कुल वैसा ही है। क्वेश्चन पढ़ते क्या लिखा है, a company is carrying on its business in three department X, Y and Z. Expenses not being directly related to any department are apportioned in the ratio five is to three is to two. ये बोल रहा है भाई कुछ एक्सपेंसेस तो जैसे देखो X, Y और Z के सेपरेटली बता रखे हैं, लेकिन कुछ एक्सपेंसेस ऐसे हैं जो कंबाइंड है, तो उन्हें किस रेशो में बांटना है, फाइव थ्री टू के रेशो में among these department respectively. From the detail given below prepare the departmental trading and P and L account for the year ending thirty-first March two thousand nineteen. Also calculate the percentage of gross and net profit on outside. तो मतलब अपन यहाँ gross profit net profit निकाल लेंगे वो तो है, लेकिन बाद में आपको परसेंटेज ऑफ ग्रोस प्रॉफिट और सेल्स भी बता, gross profit net profit on sales भी बताना है। अब ओपनिंग स्टॉक गिवन है, आपको पता डेबिट में आता है, आउटसाइड सेल्स है, आउटसाइड परचेज है, सैलरी एंड अलाउंस है, वेजेज है, फ्राइट एंड कार्टेज है, क्लोजिंग स्टॉक है, बैड डेब्ट्स रिटर्न ऑफ है, इंटर डिपार्टमेंट ट्रांसफर लिखा है, एक्स टू वाई, एक्स ने वाई को इतना ट्रांसफर किया है, X to Z, Y to X, Y to Z, Z to X और Z to Y to Z, इस तरह से गिवन है। ये नॉर्मली जेड टू वाई होना चाहिए, नीली है, हालांकि कोई मतलब नहीं है, जेड टू वाई होना चाहिए। फिर अदर एक्सपेंसेस, मैनेजर सैलरी आपको पता पी एंड एल में आता है, लेकिन इसे बांटना पड़ेगा फाइव थ्री टू के रेशो में। फिर रेंट है, रेट्स है, टैक्स है, इंश्योरेंस है, स्टेशनरी है, पोस्टेज, सेलिंग और मिसलेनियस, सारे खर्चे पी एंड एल में आएंगे और सभी को फाइव थ्री टू के रेशो में बांटना है। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये departmental trading P and L account बना दिया। सबसे पहले हम यहाँ ओपनिंग स्टॉक लिखते हैं। तो देखो एक्स का ओपनिंग स्टॉक है eight nine one zero, Y का टू एट डबल ज़ीरो और जेड का सिक्स ट्वेंटी फाइव। उसके बाद आप हमेशा यहाँ परचेज लिखते हो, तो परचेज की बात करें तो देखो आउटसाइड परचेज ये लिखा ट्वेंटी थाउजेंड, two zero five, फिर seven six eight five, six two eight zero. फिर आप हमेशा यहाँ सेल्स लिखते हो तो आउटसाइड सेल्स लिखा हुआ आपको फिफ्टी फाइव एट सेवेंटी, फिर two eight zero six five और two four two five five, ठीक है। इसके बाद अपन नॉर्मली क्लोजिंग स्टॉक और एक्सपेंसेस भी लिखते हैं, लेकिन उससे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ ट्रांसफ़र लिखना पड़ेगा। इंटर डिपार्टमेंट ट्रांसफ़र है ना, वो दोनों तरफ ही आता है। जो देने वाला डिपार्टमेंट है वो सेल साइड क्रेडिट साइड लिखेगा और जिसके पास आ रहा है वो डेबिट साइड। अब यहाँ सभी डिपार्टमेंट एक दूसरे को कुछ न कुछ दे रहे हैं, तो इसके लिए फिर एक बार आप कहाँ जाओगे, वर्किंग नोट में। आप क्या करोगे, इस तरह लिख दोगे एक्स वाई और जेड, एक्स वाई जेड, और कौन डिपार्टमेंट किसको कितना दे रहा है वो अपन यहां पर लिख लेंगे। चलिए बताइए, देखो एक्स वाई को कितना दे रहा है, देखो एक्स अपने आप को तो देगा नहीं, वाई को दे रहा है फोर फाइव टू जीरो और एक्स जेड को कितना दे रहा है टू फोर वन जीरो। फिर वाई की बात करें तो वाई एक्स को दे रहा है फाइव सिक्स थ्री जीरो, अपने आप को तो देगा नहीं, और वाई जेड को दे रहा है one zero nine five. Z देखो एक्स को दे रहा है वन सेवन फोर जीरो और इनको नहीं दे रहा। अब ऐसे जब टोटल करेंगे तब तो गुड्स रेंडर्ड कितना दे रहे हैं वो आ जाएगा, या गिवन भी लिख सकते हो और यहां रिसीव्ड लिख सकते हो। तो ये टोटल जब आप करोगे तो देखो कितना आ रहा है, four five two zero plus two four one zero six nine three zero, ये करेंगे तो five six three zero plus one zero nine five six seven two five और ये तो वन सेवन ये, और इधर का भी टोटल कर दो seven zero three seven four five two zero, ये two four one zero plus one zero nine five कोई दिक्कत? चलिए अब आप इसे लिख देंगे। देखो ये तो गिवन है, दे रहे हैं, तो ये तो आएगा आपका क्रेडिट साइड इधर, तो यहां लिख देता हूं। देखो कितना है, six nine three zero six seven two five one seven four zero. भाई ये चीज आपके बुक में वहां पर वर्किंग नोट में की हुई नहीं है, तो ये थोड़ा सा ध्यान से कर लेना, ठीक है ना। चलिए अब <clears throat> जो रिसीव्ड हो रहा है, देखो seven three seven zero four five two zero three five, ये रिसीव्ड साइड मतलब अपन डेबिट साइड लिख देंगे यहां, ठीक है। ये आपका आ रहा था रिसीव्ड का seven three seven zero, Y का आपका आ रहा था फोर फाइव टू जीरो और जेड का आपका आ रहा था थ्री फाइव जीरो फाइव। देख लो three five zero five, three five zero five. तो ये ट्रांसफर वाला एक नया काम था। उसके बाद आप हमेशा यहां लिखते हो क्या, बाई क्लोजिंग स्टॉक। तो क्लोजिंग स्टॉक ये दे रखा nine six eight zero two three five five one five eight zero. Opening stock लिखोगे, परचेज लिखोगे, सेल्स लिखोगे, उसके बाद ट्रांसफर लिखोगे और क्लोजिंग स्टॉक। उसके बाद हम एक्सपेंसेस में आएंगे। तो देखो दो तरह के एक्सपेंसेस होते हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। जितने भी डायरेक्ट एक्सपेंसेस होते हैं वो आपके ट्रेडिंग में आते हैं और इनडायरेक्ट वाले पी एंड एल में। तो स्टार्ट करो। देखो सबसे पहले तो आपको ये सैलरी एंड अलाउंस, तो ये तो इनडायरेक्ट में आता है पी एंड एल में, बाद में लिखेंगे। पहले वेजेज लिख दो, ये टू वेजेज, वेजेज तो डायरेक्ट होता है ना, eight two two zero three nine eight four two seven four five. उसके बाद फ्राइट एंड कार्टेज, ये भी डायरेक्ट ही होता है। फ्राइट एंड कार्टेज मतलब अपन खरीदते हैं तो किराया भाड़ा लगता है ना वो। अब ये फ्राइट आउटवर्ड होता, सेलिंग का खर्चा, तब तो नीचे आता, लेकिन केवल फ्राइट एंड कार्टेज लिखा है तो वो परचेज करने का ही खर्चा है। एट फाइव, फिर ये टू सिक्स five six, फिर वन एट थ्री जीरो, फिर फ्राइट के बाद क्लोजिंग स्टॉक लिख दिया। बैड डेब्ट्स भी आपका कहाँ आता है भाई, नीचे ही आता है पी एंड एल में। फिर इंटर डिपार्टमेंट, ये तो सारे इनडायरेक्ट ही एक्सपेंसेस, ज़्यादातर मैनेजर सैलरी, रेंट, ये सारे। तो देखो यहाँ तक तो आपका काम हो गया ट्रेडिंग का। तो आप ये टोटल करोगे और ये टोटल करोगे, इधर का टोटल ज़्यादा है तो तो ग्रोस प्रॉफिट, इधर का ज़्यादा है तो, तो ग्रोस लॉस, इसमें प्रॉफिट ही आ रहा है। तो यहाँ पर ये ग्रोस प्रॉफिट अभी निकाल लेंगे। ये ग्रोस प्रॉफिट आपको पता है यहाँ ट्रांसफर होता है। अब बाकी एक्सपेंसेस सारे लिख दो। देखो एक तो सैलरी एंड अलाउंस था, तो ये टू सैलरीज एंड अलाउंस कितना है भाई, four seven two five, two eight six zero, two zero eight zero. उसके बाद वेजेस हो गया, फ्राइट हो गया, बेड डेप्ट्स, तो ये टू बेड डेप्ट्स देखिए कितना है, one three eight zero, seven one five, one one two zero, ठीक है। अब नीचे अदर एक्सपेंस, एक तो मैनेजर की सैलरी, तो to manager salary six thousand है। अब इसे आप बांटोगे कैसे, आपको लिखा था ऊपर ही फाइव थ्री टू के रेशियो में बांटना है, तो बांटना तो आता है ना, इंटू फाइव कर, इस सिक्स थाउजेंड में इंटू फाइव करोगे और डिवाइडेड बाय इसका टोटल, टोटल है टेन, तो six thousand into five divide by ten करोगे तो थ्री थाउजेंड,
अठारह सौ बारह,
फिर आपका हो जाएगा <clears throat> अठारह सौ और ये बारह सौ। फिर मैनेजर सैलरी के बाद में रेंट,
ढाई हज़ार,
रेंट को भी उसी रेशियो में बांटोगे तो two thousand five hundred, fifteen hundred और थाउजेंड।
fifteen thousand,
फिर उसके बाद रेट्स,
डेढ़ सौ
तो ये हो जाएगा आपका वन फिफ्टी,
नाइन्टी,
नाइन्टी और सिक्सटी। फिर टैक्स, तो ये टू टैक्सेस, सभी को फाइव थ्री टू के रेशियो में बांटना है, one thousand,
एक हज़ार, एक हज़ार, six hundred,
six hundred, four hundred. फिर इंश्योरेंस
पाँच सौ पच्चीस,
वन जीरो फाइव जीरो बांटोगे तो ये हो जाएगा five two five, three one five और two one zero. फिर आगे देखो स्टेशनरी एंड प्रिंटिंग,
दो हज़ार।
टोटल आपका फोर थाउजेंड तो टू थाउजेंड तो यहाँ आ जाएगा, ट्वेल्व हंड्रेड यहाँ और एट हंड्रेड यहाँ।
ट्वेल्व हंड्रेड।
फिर उसके बाद पोस्टेज,
सोलह सौ पच्चीस।
ये आपका थ्री टू फाइव जीरो तो सोलह सौ पच्चीस तो यहाँ आ जाएगा,
नौ सौ पचहत्तर।
नाइन सेवेंटी फाइव और सेवन हंड्रेड।
सेवन हंड्रेड।
फिर सेलिंग एक्सपेंसेस, वो टोटल आपका है सिक्स थाउजेंड, उसे बांटोगे तो थ्री थाउजेंड और वन एट डबल जीरो और वन टू डबल जीरो। फिर मिसलेनियस एक्सपेंसेस फिफ्टीन फिफ्टी है भाई, ये आपका सेवन सेवन फाइव, ये आपका four sixty five,
तो ये पोस्टेज में सात सौ की जगह छः सौ पचास होगा।
three one zero, यहाँ पर आपका होगा, हाँ ठीक है, सिक्स फिफ्टी। हो गया सारा काम। अब हमें केवल इनका बैलेंस निकालना है। तो देखो इधर का टोटल ज़्यादा होता है तो यहाँ ग्रोस प्रॉफिट आता है, इधर का ज़्यादा होता है तो ग्रोस लॉस, इसमें इधर ही का क्या है ज़्यादा। तो यहाँ तो मैं देखकर लिख लेता हूँ, कैलकुलेशन में थोड़ा टाइम ज़्यादा जाएगा, आप थोड़ा कैलकुलेशन कीजिएगा भाई। इसमें seven two four eight zero ये टोटल आ रहा है, तो seven two four eight zero में से ये माइनस करोगे तो ग्रोस प्रॉफिट आ रहा है two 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 nine five. चलो इसका आप टोटल करोगे three seven one four five, three seven one four five, इसमें से ये माइनस कर दोगे तो पंद्रह हजार पाँच सौ। ये टोटल करोगे तो two seven five seven five, two seven five seven five में से ये माइनस कर दोगे तो आपका आ रहा है one two five nine zero. अब ये आपको ग्रॉस प्रॉफिट पता है, यहाँ ट्रांसफर हो जाता है, कर दीजिए two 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 nine five one five five double zero one two five nine zero. अब इधर का टोटल ज़्यादा होता तो यहाँ नेट प्रॉफिट आता है, यहाँ का ज़्यादा तो नेट लॉस, इसमें इधर का ही ज़्यादा है तो आपका नेट प्रॉफिट आ रहा है भाई। नेट प्रॉफिट आपका one six one five three one eight zero और three five six zero. Total यही चीज़ आएगी आपकी triple two nine five one five five double zero one two five nine zero. Question complete नहीं हुआ है, है ना। इसमें मैंने कहा था हमेशा क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, लास्ट तक कुछ रह तो नहीं गया। तो देखो ये calculate percentage of gross profit and net profit on outside sales भी निकालना है। तो इसमें क्या करोगे देखिएगा, एक तो आपको ग्रोस मतलब परसेंटेज ऑफ ग्रोस प्रॉफिट निकालना है, percentage of gross profit formula होता है gross profit divided by sales into hundred. ठीक है, अब आपको क्या करना पड़ेगा, तीनों का निकालना पड़ेगा भाई, एक्स वाई और जेड। देखो एक्स का ग्रोस प्रॉफिट ये रहा two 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 nine five और डिवाइड बाय इसका सेल्स था five five eight seven zero into hundred, ये निकल जाएगा। ऐसे वाई का one five five double zero और इसका सेल्स था twenty eight zero six five into hundred, ये वाई का निकल जाएगा। जेड का था one two five nine zero और सेल्स इसका था two four two five five into hundred. अरे ठीक है, कितना आ रहा है बताओ?
Thirty nine point nine
ये तो thirty nine point nine one percent आ रहा है। इसे जब आप करोगे तो ये fifty five point
two.
two three percentage.
और fifty one point nine one percentage. ठीक है, एक टोटल का मैंने यहाँ कॉलम बनाया नहीं है, मैंने आपको कल भी पहला क्वेश्चन में बताया था कि टोटल का कॉलम भी बनेगा, अपने पास समय कम है तो इसलिए अपन ने नहीं बनाया, अब वो भी बनाना, तो टोटल का भी निकल जाएगा एक। ठीक है, ऐसे ही आपको एक और निकालना है परसेंटेज ऑफ नेट प्रॉफिट, तो net profit divided by sales into hundred, X Y Z. Net profit देखो ये निकला था वन सिक्स वन फाइव और सेल्स तो आपका fifty five eight seventy into hundred. इसका नेट प्रॉफिट था three one eight zero, sales twenty eight zero six five into hundred और जेड का आपका था थ्री फाइव सिक्स जीरो और सेल्स तो आपका ये था ही two four two five five into hundred.
Two point eight nine.
ये तो आ रहा है two point eight nine percent, ये eleven point three three percent और ये आपका आ रहा है one four six point six eight percent. ठीक है, और इसी तरह से एक टोटल का भी निकाल लेंगे। तो ध्यान रखना, कई बार क्वेश्चन आप जल्दबाजी में कर देते हैं लेकिन कुछ चीज़ें जो पूछी हुई है वो छूट जाती है तो पूरे पूरे मार्क्स नहीं मिलते, तो आपको ध्यान से करना पड़ेगा। ठीक, कोई ज़्यादा बड़ी बात इस क्वेश्चन में नहीं थी। जो एक टेबल मैंने ये ट्रांसफ़र वाली बताई थी, X Y Z X Y Z कौन किसको दे रहा है उसका टोटल कर देना, जो दे रहा है उसका तो आता है क्रेडिट साइड और जिसके पास आ रहा है वो डेबिट साइड। ये पहले क्वेश्चन में भी था और इसमें भी था, तो इसको एक बार ट्राई कीजिएगा आप।